सब्सक्राइब करें इंडियन होर्सेश चैनल को बेल बटन का आइकन दबाईए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख नमस्कार मैं हो लाउ सिंग आप देख रहें इंडियन होर्सेश और आज की ये वीडियो है जरा कुछ हट के जो पूरी तरह से आधारित है सर्फराज के सानों और सौकत को लेकर इसलिए इस वीडियो को लाज तक का जरूर देखिएगा और यह वो चेहरे हैं जो किसी भी पैचान के अब महताज नहीं है दोनों भाई सर्फराज खान और सुल्तान खान नाम भी वैसे ही है जैसे इनका रुतबा है और अभी आपके सामने जो यह घोड़ा अभी वार्मप शुरू किया है अपना यह घोड़ा है गर्रा जिससे आप अच्छी तरह से वाकिप होंगे और यह किसी सूपर फास्ट इक्सप्रेस से कम नहीं है इसकी चाल लगभग 45 किलो मीटर तक नापी गई है उसकी भी एक जलक आपको आगे आने वाली वीडियो में दिखाएंगे और इस पे सवारी कर रहे हैं सरीफ और जो यह दर्सकों की भीड़ आप देख रहे हैं यह गर्रा की चाल को उसके रूप को देखने के लिए भीड़िया आप इकठी हुई थी जब सभी को पता चला कि गर्रा आप छुटने वाला है तो लोगों का हुजू में आप इकठा हो गया हुजूमों की और जलक आपको आगे देखने के मिलीगी जैसे आप देख रहे हैं घोड़ा जैसे जैसे रफ्तार में आगे बढ़ते जा रहा था और आगे निकलते ही पीछे से दर्सकों की भीड़ उसे अपने आप में चपेट ले रही थी उधर से आप सवार सरीफ अपने पूरे रंग में गर्रा को ले कर आने वाले हैं और देख रहे हैं दर्सकों की भीड़ू से चपेट ले रही एक आवाज सुनिए तो जैसे जैसे सवार सरीफ अपने आवाजों को लल कारते हैं वैसे ही वैसे घोड़ा अपने पूरे रंग और रुत्वे को बरकरार रखते हुए अपनी चाल को बढ़ाते हुए और भीड़ को चीरता हुआ आगे बढ़ते जाता है अब कई लोग के सवाल ये भी हो सकते हैं कि जब ये घोड़ा इतनी रफतार में चलता है तो किसी भी दंगल में पाटिसिपेट क्यों नहीं करता है तो आपको बताते चले कि ये घोड़ा पूरी तरह से सिंधी है और जो राजा भईय के द्वारा प्रतापगड में भदरी रेस कराई जाती है वहाँ पे गत कई वर्सों से ये लगातार बीजेता है और छोटे ग्राउंड होने की वज़ा से हर दंगल में आपको दिखाई नहीं देता है और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यहाँ पे दिखा देंगे कि ये घोड़ा 45 किलो मीटर की रफतार से चलता है उसका ये जीता जाकता सबूत है जो इसके साथ मोटर साइकी लगा कर इस क्लिप को तयार किया गया है तो आपको बता दें कि ये चौथा वर्स था रेस का जो प्रतेक वर्स आयोजित कराई जाती है सर्फराज खान के द्वारा और यहाँ पे भैसों का बिसाल मेला भी लगता है उसके भी मालिक है सर्फराज खान और यहाँ पे आप जैसा ये क्लिप देख रहे हैं जो सभी गोड़ों के लिग गई है और लगवर सोरा गोड़ों के अकेले मालिक है सर्फराज खान दो रोल लगी है और मैं समझता हूँ कि दिन में ये गोड़े यही पे अ यार कराया है अगर इस क्लिप में कुछ कमी है तो सिर्फ इतनी कि सर्फराज खान और उनके भाई इन गोड़ों के बीच में चलकदमी करते हुए आपको नजर नहीं आ रहे होंगे काफी गोड़े आपे खरीद विक्री के लिए भी उतरे थे और भैसो का एक काफी बिसाल मेला लगता है जो इनके मैं समझता हूँ कि पिता जी के समय से ही उन्होंने इसकी सुरवात की थी और वो जुबेर गंच के मेले के नाम से प्रसिद्ध है तो जैसा कि आप अभी देख रही है ये पूरे उनके घर की एक छोटी सी क्लिप है जो आपे भीड़ी कठी होई थी तीस तारीख के रेस को देखने के लिए बंदर भी आपे दो पाले गया है एक बारा सिंगा भी है जो लास्ट में आपको क्लिक में दिखेगा मुर्गे है बकरिया है जो एक से एक नसल कि यहाँ पे पाली गई है मेरे पास समय कम था और उस दिन भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि सर्फराज खान भी टाइम नहीं दे पाए तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि अगली टाइम जब भी मैं वहाँ पे जाऊंगा उनके आँ तो एक अच्छी सी क्लिप और एक फुल डाकुमेंटरी पूरी तरह से उनके इंटर्विव के साथ मैं तयार करने की कोशिस करूँगा और यह वो रियोटी है जहाँ पे सर्फराज खान बैठते हैं और यहाँ पे चहल पहल हमेशा होती रहती है जब भी सर्फराज खान की गेट से इंटरी होती है तो यह तुरंत रियोटी खाली कर दी जाती है उनके बैठने के लिए और इसी वर्स 30 अप्रेल को सर्फराज खान ने एनाउंस भी कर दिया कि अगले वर्स से दो रेसे कराई जाएंगी जो सीधे चकरों की होगी और एक गोल चकर की और प्राइस भी सारे डबल कर दिये जाएंगे तो ये एक छोटी सी क्लिप है उनके 12 सिंगा की जो काफी प्यारा जानौर है तो मैंने सोचा कि इसकी भी एक क्लिप लिलूँ राइडर पोंगा यादों के साथ अब इस क्लिप में एक और सरफराज खान के घोड़े को आप देख रहे हैं जिसकी ट्रेनिंग चल रही है और सवार है बिरेंदर सिंग वैसे तो अपने चार वर्सों की जो रेस अभी तक इन्होंने कराई है कभी भी अपने घोड़े को अपने दंगल में नहीं उतारा पर अगले वर्स से जब दो रेसे होंगी और वो भी एक सीधे चकरों की रेस होगी और जैसा कि हम जानते हैं कि गर्रा सूपर फास्ट जो इनके पास घोड़ा है उस वो भी काफी लाज़बाब है और जब भी बड़ी फिल्ड मिलती है तो वो अपनी बादसाहाथ छोड़ गर्रा को उस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए उतारें क्यूंकि ये इंडिया लेवल की चैंपियन सिप होगी और अगर पूरे यूपी और बिहार की अंबात करें तो वैसे घोड़े सिर्फ अनंत सिंग का जो नया घोड़ा है और सर्फराज खान का जो गर्रा घो होता है तो वहाँ ये अगर घोड़े उसकाबिल है तो इन्हें जरूर उतार के और दर्सों के सामने रखना चाहिए जिससे वो जान सके के हमारे यूपी बिहार में भी पूरे भारत के सबसे सर्फरसेस्ट घोड़े आपे मौजूद हैं और वो अपनी प्रतिकिरिया हमें आपे कमेंट बॉक्स में जरूर दें आसा करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए